अब मैं मानिये प्रधान मंत्री महोदे से सविनान रोध करना चाहूंगा के वे इस अपसर पर अपना संबोधन दिग्रशन एवं आसिरवचन देने की कृपा करें पुतराखन की गवर्नर श्रीमती बेबी रानी महोरिया जी मुख्यमंत्री श्रीमान त्रिवेंदर सीरावज जी केंद्रिय मंत्री मंडल की मेरे सयोगी गजनजर सी सेखावज जी डॉक्टर रमेश पकरियाल निशंग जी स्री रतनलाल कटारिया जी अन्य अधिकारी गण और उतराखन के मेरे भाई और बहनो चार धाम की पवित्रता को अपने में समेटे देव भूमी उत्राखन की धरा को मेरा आदर पूर्वक नमन आज मा गंगा की निर्मलता को सुनिस्षित करने वाले छे बड़े प्रोजेक्स का लोकारपन किया गया है इसमें हरिदवार, रिशिकेश, बदरिनाथ और मुनी की रेती में सीवेट ट्रिट्मेंट प्लांट और मुजियम जैसे प्रोजेक्स भी शामील है इन तमाम प्रोजेक्स के लिए उत्राखंड के सभी साथियों को मैं बहुत बहुत बधाई देता हूं साथियों अपसे कुछ दूर देर पहले जब जल जीवन मिशन के खुपशुरत लोगों का और मिशन मारदर्जिका का भी विमोचन हुआ है जल जीवन मिशन भारत के गावों में हर घर तक सुद्ध जल पाईप से पहुँचाने का यह बहुत बड़ा अभियान है मिशन का लोगों निरलतर इस बात की प्रिरणा देगा कि पानी की एक-एक मुंद को बचाना आवश्यक है वहीं ये मारदर्शिका गावों के लोगों ग्राम पंचायत के लिए भी उतनी ही जरूरी है जितनी सरकारी मशिनरी के लिए आवश्यक है ये परियोजना की सबलता सुनिश्चित करने का बहुत बड़ा माध्यम है साथियों आज जिस पुस्तक का विमोचन हुआ है उसमें भी विस्तार से ये बताया गया है कि गंगा किस तरह हमारे सांस्कृतिक वैभव, आस्था और विरासत तीनों का ही बहुत बड़ा प्रतीक है उत्राखन में उत्गम से लेकर पंच्चिम बंगाल में गंगा सागर तक गंगा देश की करीब करीब आधी आबादी के जीवन को सम्रद्द करती है और इसलिए गंगा की निर्मलता आवशक है गंगा जी की अविरलता आवशक है बीते दसकों में गंगा जल की स्वच्चता को लेकर बड़े बड़े अभियान शुरू हुए थे लेकिन उन अभियानों में न तो जड़ भागीदारी थी और नहीं दुरदर्शी था नतीजा ये हुआ कि गंगा का पानी कभी साफ ही नहीं हो पाया साथ क्यों अगर गंगा जल की स्वच्चता को लेकर वही पुराने तोर तरीके अपनाए जाते तो आज भी हालत उतनी ही बुरी रहती लेकिन हम नई सोच नई अप्रोच के साथ आगे बढ़े हमने नमामी गंगे मिशन को सिरफ गंगा जी की साफ सफाईता की सिमित नहीं रखा बलकि इसे देश का सबसे बड़ा और विस्तरुत नदी समरक्षण कारकम बनाया सरकार ने चारो दिशाओं में एक साथ काम आगे बढ़ाया पहला गंगा जल में गंदा पानी गिरने से रोकने के लिए सीवेज ट्रिट्मेंट प्लांटों का जाल बिछाना शुरू किया दूसरा सीवेज ट्रिट्मेंट प्लांट ऐसे बनाये जो अगले 10-15 साल की भी जरूरते पूरी कर सके हैं तीसरा गंगा नदी के किनारे बसे सो बड़े शहरों और पांच हजार गावों को खुले में सौच से मुक्त कर रहां और चौथा जो गंगा जी की सहायक नदिया है उनमें भी प्रदिर्शन रोकने के लिए पूरी ताकट लगाना साथियों आज इस चौथ अर्फा काम का परिणाम हम सभी देख रहे हैं आज नमामी गंगे कारकम के तहट तीस हजार करोड रुपिय से अधिक की परियोजनाओं पर या तो काम चल रहा है या फिर पूरा हो चुका है आज जिन प्रोजेक्ट का लोकारपन किया गया है उनके साथ ही उत्राखन में इस अभियान के तहट चल रहे करीब करीब सभी बड़े प्रोजेक्ट पूरे हो चुके है हजारों करोड के इन प्रोजेक्ट से सिर्फ छे सालों में ही उत्राखन में सीवेज ट्रिट्मेंट की ख्षमता करीब करीब चार गुना हो चुकी है साथियों उत्राखन में तो स्थिती ये थी कि गंगोत्री, बद्रिना, केदार्ला से हरिद्वार तक 130 से जादा नाले गंगाजी में गिरते थे आज इन नालों में से अधित्तर को रोक दिया गया है इसमें रिशिकेश से सटे मुनी की रेती का चंद्रेश्वर नगर नाला भी शामिल है इसके कारण यहां गंगाजी के दर्शन के लिए आने वाले, राफ्टिंग करने वाले, सासिक निथात्यों को बहुत परिशानी होती थी आज से यहां देश का पहला चार मंजिला सीवेज ट्रिक्मेंट प्लाम शुरू हो चुका है हरीद्वार में भी ऐसे बीच से जादा नालो को बंद किया जा चुका है साथियों, प्रयाग राज कुम्ब में गंगाजी की निर्मलता को दुनिया भर के सरद्धालूनों अनुभव किया था अब हरीद्वार कुम्ब के दवरान भी पूरी दुनिया को निर्मल गंगास्थान का अनुभव होने वाला है और उसके लिए लगातार प्रयास चल रहे हैं साथियों, नमामी गंगे मिशन के तहत ही गंगाजी पर सेंकडों गाटों का सुन्द्रिकरन ये किया जा रहा है और गंगा विहार के लिए आधुनिक रिवर फ्रंट के निर्मान का कारिय भी किया जा रहा है हरीद्वार में तो रिवर फ्रंट बनकर तयार है अब गंगा मुजियम के बनने से हैं यहां का आकर्षन और अतिक बढ़ जाएगा यह मुजियम हरिद्वार आने वाले परेटकों के लिए गंगा से जुड़ी विरासत को समझने का एक माद्यम बनने वाला है साथियो अब नमामी गंगय अभिहान को एक नए स्तरपल ले जाया जा रहा है गंगा जी की स्वच्चता के अलावा अब गंगा से सटे पूरे शेत्र की अर्थेववस्ता और परियावरण के विकास पर भी फोकस है सरकार द्वारा उत्राखन सहीत सभी राज्यों के किसानों को जैविक खेती आयुर्वेदिक पौधों की खेती का लाव दिलाने के लिए व्यापक योजना बनाई गही है गंगा जी के दोनों और पैड़ पहुदे लगाने के साथ ही और्गेनिक फार्मिक से जुड़ा कोरिडोर भी विक्सित किया जा रहा है गंगा जल को बहतर बनाने के इनकारियों को अम मैदानी इलाकों में मिशन डॉल्फिन से भी मदद मिलने वाली है इसी पंदरा अगस को मिशन डॉल्फिन का एलान किया गया है कि मिशन गंगा जी में डॉल्फिन सरमर्धन के काम को और मजबूत करेगा साथियों आज देश उस दोर से बाहर निकल चुका है जब पानी की तरह पैसा तो बह जाता था लेकिन नतीजे नहीं मिलते थे आज पैसा न पानी की तरह बहता है न पानी में बहता है पर पैसा पाई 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 पानी पर लगाया जाता है हमारी यहां तो हालत यह थी कि पानी जैसा महत्वपुण विशय अनेकों मंत्रालयों और विभागों में बिखरा पड़ा हुआ था इन मंत्रालयों में विभागों में न कोई तानमेल था और नहीं समान लक्ष के लिए काम करने का कोई स्पष्ट दिशा निर्देश नतीजा यह हुआ कि देश में सिंचाई हो और फिर पीने के पानी से जूड़ी समस्या यह निरंतर विक्राली होते गए आप सोचिए आजादी के इतने वर्षों बाद भी पंदरा करोर से ज़्यादा घरों में पाइप से पीने का पानी नहीं पहुचता था यहां उत्राखन में भी हजारों घरों में यही हाल था गाओं में पहड़ों में जहां आना जाना तब मुश्किल हो वहां पीने के पानी का इंतजाम करने में सबसे ज़्यादा तकलीप हमारी माताओं को बेहनों को बेटियों को उठानी पड़ती थी पड़ाई छोड़नी पड़ती थी इन समस्याओं को दूर करने के लिए देश की पानी से जुड़ी सारी चुनोतियों पर एक साथ उर्जा लगाने के लिए ही जल शक्ती मंत्राले का गठन किया गया मुझे खुशी है कि बहुती कम समय में जल सक्ती मंत्राले ने तेजी से काम संभालना शुरू कर दिया पानी से जुड़ी चुनोतियों के साथ साथ अब ये मंत्राले देश के गाउं में हर घर तक जल पहुँचाने के मिशन में जुटा हुआ है आज जल जीवन मिशन के तहट हर दिन करीब करीब एक लाग परिवारों को शुद्ध पेई जल की सुविदा से जोड़ा जा रहा है सिरफ एक साल में ही देश के दो करोड से ज़्यादा परिवारों तक पीने का पानी पहुँचाया जा चुका है यहां उत्राखन में तो तिवेंद्र जी और उनकी टीम ने एक कदम आगे बढ़ते हुए सिर्फ एक रुपिये में पानी का कनेक्शन देने का बिड़ा उठाया है मुझे खुशी है कि उत्राखन सरकार ने साल 2022 तक ही राज्य के हर घर तक जल पहुचाने का लक्ष रखा है कोरोना के इस कालखन में भी उत्राखन में बिते 4-5 महिने में 50,000 से अधिक परिवारों को पानी के कनेक्शन दिये जा चुके है ये उत्राखन सरकार की प्रतिविद्धता को दिखाता है कमिट्मेंट को दिखाता है साथियों जल जीवन मिशन गाव और गरीब के घर तक पानी पहुचाने का तो अभ्यान है ही ये एक प्रकार से ग्राम स्वराज को गाव के शसक्ति करन को उसके लिए भी एक नई उर्जा नई ताकत नई बुलंदी देने वाला अभ्यान है सरकार के काम करने में कैसे बहुत बड़ा बड़लाव आया है ये उसका भी उदार है पहले जी सरकारी योजना उपर अक्सर दिल्ली में ही बैठ कर फैसला होता था किस गाउं में कहां सोर स्ट्रेंग बनेगा कहां से पाइपलाइन बीचेगी ये सब फैसले जादा थर राजधानियों में ही होते थे लेकिन जल जीवन मिशन ने अब इस पूरी परिपाटी को ही बदल दिया है गाउं में पानी से जुड़े कौन से काम हो, कहां काम हो, उसकी क्या तैयारी हो ये सब कुछ ताय करने का फैसले लेने का अधिकार अब गाउं के लोगों को ही दे दिया गया है पानी के प्रजेक्स की प्लानिंग से लेकर रख रखाओ और संचालन तक पूरी व्यवस्ता ग्राम पंचायत करेगी पानी समितिया करेगी पानी समितियों में भी 50 प्रतिशद गाउं की बेहने हो, गाउं की बेटिया हो, ये भी सुनिश्चित किया गया है साथियों, आज जिस मारदर्शिका का विमोचन की आ गया है वो इनी बेहनों, बेटियों, पानी कमिटी के सदस्यों, पंचायत सदस्यों के सबसे ज़्यादा काम आने वाली है एक प्रकार की मारदर्शिका है और मेरा पक्का विश्वास है पानी की कठिलाई क्या होती है पानी का मुल्ड क्या होता है पानी की आवश्यक्ता कैसे सुविदाव और संकर दोनों लाती है इस बात को हमारी माताएं बहने जितना समझती है शाहिदी कोई समझता है और इसलिए जब इसका पूरा कारोबार माताओं बहनों के हाथ में जाता है तो बड़ी संवेदन सिल्ता के साथ बड़ी जिम्मेदारी के साथ बेश काम को निभाती है और अच्छे परणाम भी देती है ये गाउं के लोगों को एक मार दिखाएगी ये किताम जो बनाई है व जल-जीवन मिशन ने गाउं के लोगों को एक आवसर दिया है आवसर अपने गाउं को पानी की समस्याओं से मुक्त करने का आवसर है अपने गाउं को पानी से भरपूर करने का मुझे बताया गया है कि जल-जीवन मिशन इस दो अक्तूबर गांधी जन्ती से एक और अभ्यान शुरू करने जा रहा है सो दिन का एक विशेश अभ्यान जिसके तहट देश के हर स्कूल और हर अंगनवाडी में नल से जल को सुनिश्चित किया जाएगा मैं इस अभ्यान की सबलता की शुब कामना देता हूँ और मैं राज्य सरकारों से भी आगरह करता हूँ कि करने जैसा पवित्र काम है राज्य सरकारे भी पूरी तरह इस जिम्वेवारी को अपने कंदे पर उठाएं और इस काम को सौ दिन में हम पुरा करके दिखाएं साथियों नमामी गंगे अभ्यान हो जल जीवन मीशन हो स्वच्छ भारत अभ्यान हो ऐसे अनेक कारकम बीते छे सालों के बड़े रिफार्म का हिस्सा है यह ऐसे रिफार्म है जो सामान्य जन के जीवन में सामाजी की वबस्ता में हमेशा के लिए सार्थक बरलाव लाने में मददगार है बीते एक डेड़ साल में तो इसमें और ज़्यादा तेजी आई है अभी जो सौंसत का सत्रा खत्म हुआ है इसमें देश की किसानों, स्रमीकों और देश के स्वास्त से जुड़े बहुत बड़े-बड़े सुधार किये गए है इन सुधारों से देश का स्रमिक ससक्त होगा देश का नवजवान ससक्त होगा देश की महलाएं ससक्त होगी देश का किसान ससक्त होगा लेकिन आज देश देख रहा है कि कैसे कुछ लोग सिरब विरोत के लिए विरोत कर रहे है साथियों, अपसे कुछ दुन पुर्व देश ने अपने किसानों को अनेक बंधनों से मुक्त किया है अब देश का किसान कहीं पर भी किसी को भी अपनी उपज बेच सकता है लेकिन आज जब केंदर सरकार किसानों को उनके अधिकार दे रही है तो भी ये लोग विरोध पर उतराए है ये लोग चाहते हैं कि देश का किसान खुले बाजार में अपनी उपज नहीं बेच पाए ये लोग चाहते हैं कि किसान की गाड़िया जबत होती रहें उनसे बसुली होती रहें उनसे कम कीमत पर अनाज खरीद कर बिचोलिय मुनाभा कमाते रहें एक किसान की आजादी का विरोध कर रहें जिन सामानों की उपकरोनों की किसान पूजा करता है उन्हें आग लगा कर ये लोग अब किसानों को अपमानित कर रहें साथ क्यों बरसों तक ये लोग कहते रहें MSP लागू करेंगे MSP लागू करेंगे लेकिन किया नहीं MSP लागू करने का काम स्वामिनासन कमिशन की इच्छा के नुसार हमारी ही सरकार ने किया आज ये लोग MSP पर ही किसानों में भ्रह्म फ़ला रहे हैं देश में MSP भी रहेगी और किसानों को कही पर भी अपनी उपज बेचने की आजादी भी रहेगी लेकिन आजादी कुछ लोग बरदास नहीं कर पा रहे हैं इनकी काली कमाई का एक और जरिया समाप्त हो गया है इसलिए इने परिशानी है साथियों करोना के इस कालखन में देश ने देखा है कि कैसे डिजिटल भारत अभियान ने जनदन बैंक खातों ने रुपे काण ने लोगों की कितनी मदद की है लेकिन आपको याद होगा जब यही काम हमारी सरकार ने सुरू किये थे तो ये लोग इनका कितना विरोध कर रहे थे इनकी नजरों में देश का गरीब देश के गाउं के लोग अनपड थे अग्यानी थे देश के गरीब का बैंक खाता खुल जाएं वो भी डिजिटल लेंदेन करें इसका इन लोगों ने हमेशा विरोध किया साथियों देश ने ये भी देखा है कि जब वन नेशन वन टेक्स की बात आई जीएश्ट्री की बात आई तो फिर ये लोग फिर भी रोध करने लें बातान में आगे जीएश्ट्री की वज़र से देश में घरेलू सामानों पर लगाने वाला टेक्स बहुत कम हो गया है जादा तर घरलू सामाने रसोई के लिए जरूरी चीजों पर टेक्स अब या तो नहीं है या फिर पांच प्रतिशत से भी कम है पहले इनी चीजों पर जादा टेक्स लगा करता था लोगों को अपनी जेब से जादा पैसे खर्च करने पड़ते थे लेकिन आप देखिए इन लोगों को GST से भी परेशानी ये उसका मजाग उड़ाते हैं उसका विरोध करते हैं साथ को ये लोग न किसान के साथ है न नव जबान के साथ और नहीं देश के वीर जबान के साथ है आपको याद होगा जब हमारी सरकार वन रैंग वन पैंशन लाई उत्तरा खंड के हजारों पुर्वसैनिकों को भी उनका इधिकार दिया ते लोग इसका भी विरोध कर रहे थे वन रैंग वन पैंशन लागू करने के बाद से सरकार वन पुर्वसैनिकों को लगभग 11,000 करोड रुपिये एरियर के तो दे चुकी है यहां उत्तरा खंड में भी एक लाग से जाना पुर्वसैनिकों को इसका लाब मिला है लेकिन इन लोगों को वन रैंग वन पैंशन लागू किये जाने से हमेशा दिक्कत रही इन लोगों ने वन रैंग वन पैंशन का भी विरोध किया साथियों बर्सों तक इन लोगों ने देश की सेनाओं को देश की बायू सेना को ससक्त करने के लिए कुछ नहीं किया बायू सेना कहती रही कि हमें आधुनिक लड़ा को विमान चाहिए लेकिन ये लोग बायू सेना की बात कभी नहीं सुनी उसको नजर अंदाज करते रहे जब हमारी सरकार ने सीधे फ्रांस सरकार से रफाइल लड़ा को विमान का समझोता कर लिया तो इनको फिर दिक्कत होने लगी भारतिय वायू सेना के पास रफाइल विमान आए भारतिय वायू सेना की ताकत बड़े ये इसका भी विरोत करते रहे मुझे खुशी है कि आज रफाइल भारतिय वायू सेना की ताकत बड़ा रहा है अंबाजलाज से लेकर के लेह तक उसकी गर्जना भारतिय जाबाजों का हांसला बढ़ा रही है साथियों चार साल पहले का यही तो वो समय था जब देश के जाबाजों ने सर्जिकल स्ट्राइट करते हुए आतंग के अड़ों को तवा कर दिया था लेकिन यह लोग अपने जाबाजों के साहच की प्रसौशा करने के बजाए उनसे ही सर्जिकल स्ट्राइट के सबूत मांग रहे थे सर्जिकल स्ट्राइट का भी विरोध करके यह लोग देश के सामने अपनी मन साब अपनी नियत साब कर चुके हैं देश के लिए हो जो भी काम हो रहे हो हर काम का विरोध करना इन लोगों की आदत हो गई है उनकी राजनीती का एक मात्र तरीका यह यह है बस विरोध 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 आप याद करिए बारत की पहल पर जब पूरी दुनिया आंतर राष्टिय योग दिवस मना रही थी पूरे विश्व में भारत गर्व कर सकता है योग पहुंच चुका है तो यह भारत में ही योग का विरोध कर रहे थे जब देश की सेंकड़ों रियासतों को जोडने का काम एक्तिहासिक काम करने वाले भारत की एक्ता को मजबूत करने का काम करने वाले सरदार वल्लब भाई प्रटेल की दुनिया की सबसे उची प्रतिमा का नावरण हो रहा था तब भी ये लोग इसका विरोध कर रहे थे आज तक इनका कोई बड़ा नेता स्टेज ये विनिटी के दर्शन करने नहीं गया है क्यों क्योंकि उन्हें विरोध करना है साथ क्यों जब गरीबों को दस प्रतिशत आरक्षन का फैसला हुआ तब भी ये इसके विरोध में खड़े थे जब 26 नवेंबर को सम्विदान दिवस मनाने की बात आई तब भी ये इसका विरोध कर रहे थे डॉक्टर बाबा साब अम्बेड करका विरोध कर रहे थे साथ यों पिछले महने ही आयोध्या में भव्य राम मंदिर के निर्मान के लिए भूमी पुजन किया गया है ये लोग पहले सुप्रिम कौट में राम मंदिर का विरोध कर रहे थे फिर भूमी पुजर का विरोध करने लग गए हार बदलती हुई तारिक के साथ विरोध के लिए विरोध करने वाले ये लोग देश के लिए समाज के लिए और प्रसांगिक होते जा रहे हैं इसकी चटपटा हाँच है, बेचे नहीं है, हताशा है, नराशा है, एक ऐसा दल जिसके एक परिवार की चार-चार पीडिया जिसने देश पर राज किया, वो आज दूसरों के कंदों पर सवार होकर, देश हिस से जुड़े हर काम का विरोध करवाकर, अपने स्वार्थ को करना चाहता है, साथियों हमारे देश में अनेकों ऐसे छोटे-छोटे दल है, जिनने कभी सत्ता में आने का मोका नहीं मिला, अपनी स्थापना के लेकर अब तक उन्होंने जांदातर अपना समय विपक्षमें ही बिताया है, इतने वरसों तक विपक्षमें बैठने के लोद नहीं किया, देश के खिलब काम नहीं किया, लेकिन कुछ लोगों को विपक्षमें बैठे कुछ वरसी हुए है, उनका तौर तरिका क्या है, उनका रवया क्या है, वो आज देश भली भाती समझ रहा है, देश उसको बहुत बारीकि से देख रहा है, इनकी स्वार्त स्पार्णीति के बीच आत्म निर्भर भारत के लिए बड़े रिफॉर्म का यह सिलसिला Ladies के संसाद्वनों को बहतर बनाने का है सिलसिला DH जित में हैं देश की गरीबिशे मुक्तिक अभियान के लिए है किधि को टाकत्वर बनाने लिए है और यह निरंतर जारी रहे एक बार फिर आप सभी को विकास के सभी प्रोजेक्ट के लिए मेरी तरब से बहुत-बहुत बधाई देता हूँ और फिर से मैं यही आग्रह करूंगा आप अपना ध्यान रखिये, स्वस्त रहिए, सुरक्षित रहिए, बाबा के दार की कुरुपा हम सभी पर बनी रहें कामना के साथ बहुत-बहुत धन्यवार जय गंगे